हेलो फ्रेंड्स तो फिर हाजिर है आपकी अपनी प्रीति गुप्ता। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं oxylife bleach के बारे में। मेरे हाथ में जो नज़र आ रहा है वो है oxylife natural radiance five bleach, जो कि क्रीम फॉर्म में होता है। साथ ही साथ इसमें एक्टिवेटर भी होता है और इसके अंदर एक पोस्ट bleach शेशे होता है जो सीरम का काम करता है। देखिए हमें इसे कैसे यूज़ करना है वो बताती हूँ मैं आपको। मैंने कॉटन से अपना face क्लीन करके ये बताया है कि मेरे face पर कोई भी मेकअप नहीं है। आपको इसे अपने face पर लगाने से पहले अपना face किसी फेस वॉश से वॉश कर लेना है। किसी भी प्रकार का ऑयल या मॉइस्चराइज़र आपके face पर नहीं होना चाहिए। मैं आलमंड ऑयल अपने आईब्रोज़ पर इसलिए लगा रही हूँ। आईब्रोज़ और पलकों पर हमें लगाना है ताकि गलती से भी अगर हमारी आईब्रोज़ या पलकों पर bleach लग जाए तो वहाँ पर कोई भी bleach अपना वर्क नहीं करे। देखिए मैंने उन एरिया को ढक दिया है जहाँ मुझे bleach नहीं करना है। अभी मैं आपको इसके फ़ायदे बता दूँ। इसका इसका नाम ही है कि नेचुरल रेडियंस फाइव। इसके पाँच फ़ायदे हैं दोस्तों। पहला ये है कि ये डार्क स्पॉट्स को प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, अनइवन स्किन टोन की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, डल स्किन की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, डेड डेड स्किन सेल्स को रिमूव करता है, sun tan की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। देखिए मैंने ये शीशे ओपन कर लिया है। ये मैंने फोर्टी रुपीज़ वाला पैकेट लिया है और इसके साथ जितना भी एक्टिवेटर था मैंने उसे पूरा मिक्स कर लिया है, क्योंकि एक्टिवेटर की क्वांटिटी उतनी ही आती है जितना उसमें क्रीम आता है। मैंने उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। मैं उसे अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। याद रहे आपको उसे एटलीस्ट तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से पूरी तरह से उस एक्टिवेटर को क्रीम में पूरी तरह से मिक्स होने देना है। कोई भी दाने अलग ना रह जाए, उसे पूरी तरह से आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आपको इसे अपने चेहरे पर अप्लाई करना है। दोस्तों, अपने चेहरे पर अप्लाई करने से पहले अपना चेहरा क्लीन ज़रूर कर लीजिएगा और अपने आईब्रोज और पलकों को अच्छे से ढक लीजिएगा। ये आपके डार्क स्पॉट्स को पूरी तरह से रिमूव कर देगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसको लगाने का सही डायरेक्शन क्या है। इसे लगाते समय आपका डायरेक्शन नीचे की ओर होना चाहिए, जिससे आपके बाल पूरी तरह कवर होंगे। आपको अपनी फिंगर पर ये क्रीम लेकर आपको नीचे, निचले डायरेक्शन की ओर इसे अप्लाई करना है। और इस bleach की जो सबसे फ़ायदेमंद बात है दोस्तों वो ये है कि इसमें अमोनिया बिल्कुल भी नहीं है। ये अमोनिया फ्री है, जो कि यह बहुत अच्छी बात है। ये जो bleach है इसका लाइव demo आप देखिए, ये मेरी स्किन पर कैसा glow देने वाला है। और मैं आपको बता दूँ कि किस स्किन वालों को कितना टाइम इन्हें रखना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा डार्क है तो आपको इसे 10 मिनट से ज़्यादा देर नहीं रखना चाहिए। आपकी स्किन अगर फेयर है तो आप इसे 15 मिनट तक रखिए, बहुत ज़्यादा फेयर है तो आप इसे 20 मिनट भी रख सकते हैं। लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी कि अगर आप पूरा एक्टिवेटर मिक्स कर रहे हो तो आप इसे 10 मिनट से ज़्यादा ना लगाएँ, चाहे आपकी स्किन टोन कैसा भी हो। अगर आप इसमें पूरा एक्टिवेटर डाल रहे हो, क्योंकि एक क्रीम की डिब्बी में उतना ही एक्टिवेटर आता है जितना उसमें लगता है। तो मैंने पूरा एक्टिवेटर मिक्स किया है, तो मेरा, मेरी स्किन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा फेयर है दोस्तों, तो मैं इसे दस मिनट से ज़्यादा नहीं रखूँगी। देखिए इस तरीके से मैंने अपने face पर इसे पूरी तरह से अप्लाई कर लिया है। यह हमारी स्किन की डलनेस को पूरी तरह से रिमूव कर देगा, डार्क स्पॉट को पूरी तरह से रिमूव कर देगा। और इसका मेन बेनिफिट ये है दोस्तों कि ये हमारी स्किन के अंदर ऑक्सीजन लेवल को भी मेंटेन करता है और इसीलिए शायद इसका नाम oxy life भी है। स्किन के अंदर भी यह ऑक्सी, ऑक्सीजन को बैलेंस करता है। यह एंटी एजिंग क्रीम क्रीम के रूप में भी काम करता है, हमारी स्किन को इंस्टेंट glow देता है, हमारी स्किन को फेयर करता है। आपको कहीं अगर पार्टी में जाना हो, कहीं पर अचानक से आपका जाना हो और आप फेशियल वगैरह अपने face पर कुछ नहीं कर पा रहे हो, तो आप सिर्फ दस मिनट इसे अप्लाई कीजिए, आपका face बिल्कुल पूरी तरह से पूरी तरह से क्लीन हो जाएगा। देखिए दस मिनट हो चुके हैं। मैं अब अपने face को एक कॉटन से, कॉटन को पानी में डिप करके साफ़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं रिज़ल्ट लाइव मेरे face पर। अभी एक स्टेप और बाकी है दोस्तों, क्योंकि हमें इसके साथ एक शेशे आया है जो पोस्ट bleach यूज़ करना है। सीरम का जो शेशे है हमें उसे यूज़ करना है। इस तरीके से हमने हमारी स्किन को पूरी तरह से क्लीन करना है। दोस्तों मेरा वीडियो आपको थोड़ा सा भी यूज़फुल लगता है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि हम हर एक वीडियो पहले अपने आप पर यूज़ करते हैं, फिर ही आप तक इसे शेयर करते हैं और कहीं ना कहीं हर वीडियो में स्किन का रिस्क लेते रहते हैं। तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है। अब इसके बाद जो अगला तरीका है वो ये है दोस्तों, सीरम लगाना है हमें। तो देखिए इसमें एक शीशे का पाउच दे रखा है, oxy life सीरम। इसे हमें ओपन कर कर अपने पूरे face पर फिंगर tips की हेल्प से अप्लाई कर लेना। देख लीजिए इसकी कंसिस्टेंसी पूरी तरह से सीरम की तरह ही है और ये सीरम ही है। इसे आपने अपने पूरे face पर अप्लाई कर लेना है और face पर अप्लाई करने के बाद आपने इसे दो से तीन घंटे रहने देना है। और अगर आप नाइट में bleach कर रहे हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आप इसे ओवरनाइट लगा रहना दीजिए, सुबह तक आप देखेंगे अपनी आपकी स्किन में और भी ज़्यादा glow आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching friends.